आ जाते हैं केस नंबर टू पे, व्हेन नीड टू रीड और राइट डेटा। जब आपको रीड भी करना होगा डेटा और राइट भी करना होगा, तो जब हमें वॉलेट की ज़रूरत पड़ेगी। वॉलेट की ज़रूरत हमें कब पड़ती है? जब हमें डेटा रीड भी करना होता है और राइट भी करना होता है। वॉलेट की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि वॉलेट आपकी शनाख्त होता है कि भाई ये जो ट्रांजैक्शन की है फलां बंदे ने की। रीड तो कोई भी कर सकता है ना, लेकिन राइट करने के लिए तो हमें चाहिए ना किसने भाई डेटा राइट किया। तो वॉलेट आपकी शनाख्त होती है, उसके ज़रिए आप डेटा राइट कराते हैं। और जितनी भी dapps हैं, जितनी भी डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन बनती हैं, वो इसी आर्किटेक्चर पे बनती हैं कि उसके लिए जो है आपको वॉलेट की ज़रूरत होती है। किसी भी डेप में जाते हैं आप, वॉलेट कनेक्ट करते हैं और सारा काम करते हैं। तो होता क्या है, आप फ्रंट एंड से इंटरेक्ट करते हैं, फ्रंट एंड वॉलेट से इंटरेक्ट करता है। वॉलेट के कैसे इंटरेक्ट करता है कि आपके ब्राउज़र में वॉलेट होना चाहिए। अगर आपके ब्राउज़र में वॉलेट नहीं होगा, अगर आपके ब्राउज़र में वॉलेट नहीं होगा तो फ्रंट एंड आपको एरर देगा भाई कि आपके ब्राउज़र में तो वॉलेट नहीं है, लिहाजा मैं नहीं चलूँगा, तो वो ये एप्लीकेशन नहीं चलेगी। तो आपके ब्राउज़र में वॉलेट होना चाहिए। जब आपके ब्राउज़र में वॉलेट होता है तो वॉलेट कैसे इस नोड से राब्ता करता है? वॉलेट इन नोड से ऐसे राब्ता करता है कि वॉलेट के अंदर भी आरपीसी यूआरएल होता है। वॉलेट के अंदर भी ये नोड प्रोवाइडर्स का आरपीसी यूआरएल होता है, जिसके ज़रिए ये blockchain से इंटरेक्ट करता है। अब देखते हैं कि वॉलेट के अंदर होता भी है या नहीं, मैं बोल रहा हूँ, आप कैसे मान लें, देख लेते हैं। ये मैं गया अपने मेटामास्क पे गया, ये मैं नेटवर्क पे अभी गोरिली टेस्ट नेटवर्क पे हूँ मैं मैं यहाँ पे गया ऐड नेटवर्क पे। जब भी आपको कोई नया नेटवर्क ऐड करना होगा तो आप मैनुअली नेटवर्क ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं गया, यहाँ पे नेटवर्क्स पे गया। अब ये देखें यहाँ पे क्या है, गोरिली टेस्ट नेटवर्क पे हूँ, तो मैंने यहाँ पे नाम देना है गोरिली टेस्ट नेटवर्क। यहाँ पे मैंने देखें आरपीसी यूआरएल दिया हुआ है इन्फ्यूरा का, मैंने नहीं दिया हुआ, बाय डिफॉल्ट इसके अंदर होता है, कुछ का होता है कुछ का नहीं होता, तो ऐड करना पड़ता है। बस हम लिखते हैं भाई हाँ, how to add Polygon network in MetaMask, how to add Ethereum Goerli network in MetaMask. तो आपके सामने ये बता देते हैं कि भाई नाम में ये पुट करो, यूआरएल में ये पुट करो, करेंसी में ये पुट करो, सब आपको गूगल पे बता देता है। तो आप बस यहाँ पे पुट करते हैं, ऐड नेटवर्क कर देते हैं, तो आपके पास वो नेटवर्क आ जाता है। तो कहने का मकसद ये है कि वॉलेट भी नोड से किस तरह राब्ता कर रहा है, उसके पास भी यूआरएल होता है। यहाँ पे आप दूसरे यूआरएल भी यूज़ कर सकते हैं, क्विक नोड का यूज़ कर सकते हैं, अल्केमी का यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको इन्फ्यूरा के यूआरएल में स्पीड की कमी लग रही है तो। तो इस तो दूसरे लोग वो वाले आरपीसी यूआरएल भी यूज़ करते हैं, यहाँ पे डायरेक्टली बस डाल देते हैं।
तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा कि वॉलेट इन नोड से कैसे राब्ता करता है, blockchain से कैसे राब्ता करता है, कि इसके पास अपना आरपीसी यूआरएल होता है। Wallet has its own RPC URL, you can even put your RPC in your wallet. मैंने आपको बता दिया, आप अपना अल्केमी का, दूसरे नोड प्रोवाइडर का आरपीसी यूआरएल भी वॉलेट के अंदर डाल सकते हैं। अब आपके ब्राउज़र में अब ये तो पता चल गया डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन चलाने के लिए आपके पास वॉलेट होना चाहिए। तो जब वॉलेट होता है आपके पास तो फ्रंट एंड वॉलेट को रिक्वेस्ट करता है कि भाई मुझे जो है साइनर दो। साइनर का एक होता है प्रोवाइडर, प्रोवाइडर की मदद से सिर्फ और सिर्फ आप रीड कर सकते हो, लेकिन साइनर की मदद से आप ट्रांजैक्शन को राइट करते हो। साइनर बताता है कि ये जो फलां ट्रांजैक्शन करी है, डेटा राइट किया है, ये इस बंदे ने किया है, साइनर आपको ये बताता है। तो बेसिकली आपको कुछ नहीं करना होता, ये वॉलेट ही कर रहा होता है पीछे से, बस ये फ्रंट एंड साइनर की रिक्वेस्ट करता है, आपके पास साइनर आता है फ्रंट एंड के अंदर, और साइनर बेसिकली क्या होता है, आपकी प्राइवेट की से मिलके बना होता है, लेकिन वो फ्रंट एंड को दिखता नहीं है, बस वो साइनर की रिक्वेस्ट करता है और फ्रंट एंड के पास साइनर आ जाता है। और फिर उस साइनर, जब आप साइनर के ज़रिए किसी भी डेटा को राइट करते हैं तो वॉलेट आपसे पूछता है क्या ये ट्रांजैक्शन हो रही है, मैं आ, आ, आप कंफर्म करते हो, तो आपसे पूछता है, तो आप कंफर्म उस पर बटन दबाते हैं तो ये ट्रांजैक्शन होती है, अदरवाइज नहीं होती। तो wallet put Ethereum RPC provider to your browser, ये हमने बात कर दी है। अच्छा, to write data we need wallet signer account private key. Gas fee required होती है इसके लिए, ज़ाहिर सी बात है कोई ट्रांजैक्शन राइट करें तो गैस फी रिक्वायर्ड होगी। We use window object to get this RPC. हाँ, अब देखें मैंने आपको बताया ना कि रीड और राइट दोनों करते हैं हम इसके अंदर, blockchain वॉलेट के ज़रिए रीड भी कर लेते हैं, राइट भी कर लेते हैं। तो रीड कैसे करते हैं, आरपीसी से करते हैं। अब ये जो आरपीसी है जो मैंने बताया यहाँ पे, ये कैसे उधर आता है, तो होता ये जब आप मेटामास्क का वॉलेट अपने ब्राउज़र पे इंस्टॉल करते हैं तो आ, ये जो मेटामास्क है ये आपके पास विंडो जो भी सारे फ्रंट एंड के फ्रंट एंड की एप्लीकेशन के अंदर जो भी ब्राउज़र के अंदर आपको दिख रहा होता है वो विंडो के ऑब्जेक्ट के ज़रिए आप आ, उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो मेटामास्क इन फ्यूरा ये आरपीसी प्रोवाइडर को विंडो के ऑब्जेक्ट के अंदर डाल देता है। जब वो विंडो के ऑब्जेक्ट के अंदर डाल देता है तो आप उसे एक्सेस कर सकते हैं अपनी एप्लीकेशन के अंदर फ्रंट एंड बनाते वक्त। ये जब हम कोडिंग करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा।
कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो बेसिकली अभी समझने की बात यह है कि आरपीसी यूआरएल इसके अंदर मौजूद होता है, ये फ्रंट एंड को दे देता है डेटा रीड और राइट करने के, डेटा रीड करने के लिए। लेकिन राइट करने के लिए आपको साइनर चाहिए होता है, इजाज़त चाहिए होती है यूज़र की। तो ये बस साइनर की रिक्वेस्ट करते हैं। ट्रांजैक्शन जब हम साइन करते हैं तो वॉलेट हमसे कंफर्मेशन मांगता है और जब हम कंफर्मेशन दे देते हैं तो ट्रांजैक्शन राइट हो जाती है। इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। यूनिस्वाप, यूनिस्वाप एक एप्लीकेशन है। यहाँ पे मैं बेसिकली कन्वर्ट कर सकता हूँ अपने जो भी टोकन है उसको दूसरे टोकन से। यहाँ पे मैं वन ईथर को वन रैप ईथर से अगर कन्वर्ट करूँ तो देखें मैंने यहाँ पे बटन दबाया तो क्या हुआ होगा, फ्रंट एंड ने रिक्वेस्ट की होगी वॉलेट से कि भाई हमें साइनर चाहिए, तो साइनर ने साइनर गया होगा, उसने ट्रांजैक्शन राइट की होगी। अब ये वॉलेट हमसे कंफर्मेशन मांग रहा है कि भाई आप कंफर्मेशन दे दें तो जो है हम जो है साइन कर देते हैं ट्रांजैक्शन को, अदरवाइज जो है ये हम रिजेक्ट कर देंगे। लेकिन रीड करने के लिए किसी वॉलेट की कंफर्मेशन की ज़रूरत नहीं है। ब्लॉक नंबर आ रहा है, ये हर बार चेंज होता रहता है, ये भी blockchain से रीड करके ही ला रहा है, ये वॉलेट के आरपीसी से रीड करके ही ला रहा है, लेकिन उसके लिए उसको पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद है केस नंबर टू आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अच्छा, इन दोनों को केस नंबर वन और केस नंबर टू को मिला के dApps बनाई जाती हैं, और बाद वैसे तो dApps इसी से बनती है केस नंबर टू से। ये सिर्फ अगर आपको खाली रीड करना है तो उसके लिए काम आता है। तो हम बात करते हैं केस नंबर थ्री की। तो केस नंबर थ्री कब काम आता है? जब हमें ऑटोमेशन करनी होती है। मिसाल के तौर पे आप जब dApps बनाएंगे तो आप यूज़र से बोलेंगे भाई वॉलेट की कंफर्मेशन करो, आप बार बार वॉलेट का बटन से कंफर्म करेंगे। लेकिन आप क्या चाहेंगे, मतलब ऑटोमेशन का मतलब तो ये ना हर चीज़ ऑटोमेटिक हो, तो आप उसके लिए वॉलेट के या बार बार कंफर्म का बटन दबाएंगे या अप्रूव करेंगे, या हर बार आपसे जैसे वॉलेट पूछेगा तो जब वॉलेट पूछेगा आप उसको इजाज़त देंगे तो वो काम करेगा, अदरवाइज वो ट्रांजैक्शन तो रुकी रहेगी। तो ऑटोमेशन करने के लिए क्या करना पड़ेगा? ऑटोमेशन करने के लिए आपको वही यूआरएल चाहिए होगा और वॉलेट भी चाहिए होगा। आपको यूआरएल भी चाहिए होगा, आरपीसी प्रोवाइडर का यूआरएल भी चाहिए होगा, वॉलेट भी चाहिए होगा। इसका पहले वो समझ लेते हैं यूज़र इंटरेक्ट। अच्छा, ऑटोमेशन के लिए फ्रंट एंड की तो कोई ज़रूरत होती नहीं है, तो आपने सिंपल स्क्रिप्ट बनाई, कोई Code बनाया JavaScript का, यूज़र मतलब डेवलपर आप इससे इंटरेक्ट करेंगे। वॉलेट साइड में रखा हुआ है, वॉलेट की हमें ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, वॉलेट के अकाउंट की प्राइवेट की को यूज़ करेंगे। तो वॉलेट के अकाउंट की प्राइवेट की बेसिकली साइन करती है ट्रांजैक्शन पर, क्योंकि हमें एक आइडेंटिटी चाहिए ना कि भाई फला बंदे ने ट्रांजैक्शन की, तो हमें प्राइवेट की की ज़रूरत है। अगर हमें अकाउंट की प्राइवेट की मिल जाए तो हमें वॉलेट से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि ट्रांजैक्शन करें या नहीं। तो थर्ड केस यही है कि अगर थर्ड केस में हम ऑटोमेशन पे काम करते हैं, वॉलेट की प्राइवेट की निकालते हैं, स्क्रिप्ट में डाल देते हैं। अब हमें वॉलेट से बार बार इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, हम, हम डायरेक्टली डेटा रीड करते हैं, डायरेक्टली डेटा राइट करते हैं, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, हम वॉलेट की प्राइवेट की का इस्तेमाल करते हैं। तो ये है थर्ड केस। इसकी एग्जाम्पल क्या है, ट्रेडिंग बॉट्स। मुझे बॉट्स बनाने हैं कि भाई इसकी प्राइस कम हो तो ये खरीद लेना, इसकी प्राइस ज़्यादा हो तो ये बेच देना, तो उसके लिए हम ये वाली स्ट्रेटजी इस्तेमाल करते हैं, प्राइवेट की वाली। अब ये देख लेता हूँ मैंने ज़रा क्या लिखा है। We use external RPC private key to read and write data without the need of UI. इसके, इसमें हम यूआई की भी हमें ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमने स्क्रिप्ट लिखी है, कोड लिखा है और आरपीसी चाहिए और वॉलेट की प्राइवेट की चाहिए। आरपीसी और प्राइवेट की के ज़रिए हम ऑटोमेशन कर सकते हैं पूरे blockchain की। आखिरी बात, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, वो क्या है, सेंट्रलाइज एप्लीकेशन के अंदर अगर आपको सर्वर से राब्ता करना है तो आपके पास उसका एक्सेस होना चाहिए। आ, मतलब फेसबुक वाला, फेसबुक वाले की आप एपीआई जब कॉल कर सकते हैं जब फेसबुक वाले ने आपको एक्सेस टोकन दिया हुआ होगा, तो ही आप उसकी एपीआई कॉल कर सकते हैं। लेकिन डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन के अंदर आप किसी भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को इंटरेक्ट कर सकते हैं, भले वो आपने बनाया कि नहीं बनाया। मिसाल के तौर पे मैं यूनिस्वैप के यूनिस्वैप को पूरा स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को बैक एंड की एपीआई को यूज़ कर सकता हूँ, मैं इसका डेटा गेट कर सकता हूँ सारा का सारा, कि भाई मैं डेटा गेट न सिर्फ गेट कर सकता हूँ बल्कि राइट भी कर सकता हूँ कि भाई अपनी स्क्रिप्ट के ज़रिए कि मेरा ये टोकन कल, कल के दिन मेरा ये टोकन इस टोकन में कन्वर्ट कर देना, या मैं कंपैरिजन कर सकता हूँ कि अगर ये टोकन इस टोकन से कम हुआ तो ये टोकन इस बेच देना या ये टोकन ले लेना। तो ये मैं अपनी स्क्रिप्ट के ज़रिए कर सकता हूँ, यानी मैं डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकता हूँ without the need of UI. तो मैं इस, इस, इससे इंटरेक्ट कर सकता हूँ, मैं aave से इंटरेक्ट कर सकता हूँ। aave, aave भी एक डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन है।
मैं इससे इंटरेक्ट कर सकता हूँ। तो यह बुनियादी फ़र्क कि हम सेंट्रलाइज में हमें इसका अगर एक्सेस होगा तो आप सर्वर से कोई डेटा रीड कर सकते हो, राइट कर सकते हो, लेकिन Decentralized एप्लीकेशन के अंदर आपको नए सर्वर या स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है। जिन्होंने स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाए हुए हैं आप डायरेक्टली उनके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से डेटा रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, और इसके ज़रिए कोई बिना अपना स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाए कोई दूसरी अपनी अलग ही एप्लीकेशन बना सकते हैं। तो ये था सारा आपका Decentralized आर्किटेक्चर। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अपने कॉलर खड़े कर लीजिए, अब हम आगे इंशाल्लाह Decentralized एप्लीकेशन बनाने चाहेंगे। तो थैंक यू सो मच, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।